अब आपके सामने एक नया वीडियो पेश करने जा रहा हूं जो है फार्मसेटिकल ऑर्गनिक केमिस्ट्री रिलेटेड क्वेस्टिन बैंक एक क्वेस्टिन बैंक का फार्मसेटिकल स्टुडेंट सेशनर और उनके इंड सेमेस्टर के लिए यूज कर सकते हैं फार्मसेटिकल ऑर्गनिक केमिस्ट्री उसके लिए यह क्वेस्टिन बैंक आप यूज कर सकते हैं उसके प्रिपरेशन के तो लिट इस स्टार्ट विद एक वेस्टिन बैंक वन बाए वन विट आंसर पहला क्वेस्ट्रन इस तरह से तो यहां पर पुछा गए कि बेंजीन का मॉलेकुलार फर्मूला उसमें कितने हैं और हैट्रोजन कितने हैं तो जैसे हमें पता है कि कारवन छे हैं और हैट्रोजन भी चैनल तो यहां से जो ऑप्षन है कौन्स ऑप्षन है वाले में यह तो नहीं है यह जवाब आपका इस अगला सबाव आपकी स्क्रीन इतायल अल्कोहल और डाय मिथा इथर आर यह दोनों क्या है तो नीचे आपके ऑप्षन पर है में क्वेस्टन समझ में आएका ओप्षन है पोजिशनल आईसोमेरिशम चैन आईसोमेरिशम फंक्शनल आईसोमेरिशम में तो इथाइल अल्कोहल और तो तो यह तो क्या है यह बिल्कुल सही जवाब इस फंक्शनल आईसोमेरिशम फंक्शनल ग्रूप अलग है अगला क्वेस्टन है आपकी स्क्रीन पर साइक्लोहेक्जेन इस डाइश डाइश साइक्लोहेक्जेन क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है तो साइक्लोहेक्जेन क्या अरोमेटिक कंपॉंड है या हिट्रोसेक्लिक कंपॉंड है या फिर अली साइक्लिक कंपॉंड कौन सा है साइक्लोहेक्जेन बिल्कुल ब विल्कुल सही याद किजी याद किजी याद किजी टोपिक यास पिल्कुल सही जॉप इट्स ऐली सैकलिक अर्मेटिक नहीं किसमेड़लन सेंगल नहीं है है इसमेड़ एली फैटिक यह उपंचेन नहीं एट्स फैट्स अलीस next है कोई भी हीरो नहीं है सलमान विल्मन आपका तो यहां पर हिटरो आटम कौन सा है वह आपको फाइंड आउट करना है तो वह हिटरो आटम है है बिल्कुल सही जवाब वह है नाइट्रोजन यास है अब हम चलते हैं पान्चवे सवाल की और और वह रहा आप की स्क्रीन पर अल्डीहर्ड और की टोन कंटेनिंगग अल्फा हइटरोजन आटम की यूज़ अल्डीहर्च और की टोन जिसमें वाध्रोजन रजटता है वह क्या आप यह लिख여 सब्सक्राइब याद कि जिसमें कंपल्शरी कंडीशन है कौन सा है तो बिल्कुल सही जवाब आपका रो है अल्डल कंडेंसिशन जिसमें अगर होता है अगला सवाल कि स्क्रीन के दूबर एसिटाइली इस बिल्कुल सही जवाब आसान सा एक सिग्मा बांड एन है टृटल बांड है च्रिपल बांड है च्छ बिल्कुल सही जवाब आपका और यहां पर आपको मैट्स मिल जाते हैं ओके तो और इसी तरह एक्जाम में भी आप क्वेशन के आंसर देते रहे और ऐसी क्वेशन बैंक के लिए नीचे दिया हुआ यह चैनल सब्सक्राइब करेंजी अगला सबान आपकी आखों के सामें अमाइन्स अर अलकिल डेरिवेटिव और अमाइन्स जो है अलकिल डेरिवेटिव और किसके? वाटर के? पानी के? अमोनिया के? अलकिल डेरिवेटिव है बिलकुल सही जवाब है आपका और यह रहा अगला सवाल आपकी क्वेशन बैंक के लिए अमाइन्स आर डाश डाश इन नेचर इस अमाइन का नेचर क्या होता है? अगला सवाल आश इस लूश यू अमाइन्स आर डाश इस बैसिड़ और यह रहा अगला सवाल आश इलू शालू शालू शुलू इस जो याद कीजिए वो पल जिस वक्त हमने ये पढ़ा था यास बिल्कुत सही जवाब वो एस्पिरीन भी है और अनाल्जिसिक वलकर भी काम करता है इसे लिए उप्शन बोथ A and B रहेगा ये सवाल दू मार्स के लिए या एक मार्स के लिए डिपेंड अग्जामिनर पूछा जा सकता है आपके इम्तिहान में और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा औक्जालिक आइसिड कंटेनिंग औक्जालिक आइसिड कंटेनिंग 1-COH, 2-COH, 3-COH, 4-COH कितने और अग्जालिक आइसिड में ऐसा इस सवाल पूछ रहा है कितने अग्जालिक आइसिड में करबगजिल गूप है मतलब, अग्जालिक आइसिड में कितने आइसिड गूप है सामा तो बिलकुल सही जवाब यहा रहा दो जय और विरु नहीं, COH दो रहेंगे इसमें, अगला सबार, only 100 inversion type product is formed, कौन सी reaction है, जिसमें सब प्रतीशत उल्टा प्रड़क्ट आता है, उल्टा मतलब, inversion product आता है, कौन सा है वो, SN1, SN2, E2 या E1, बिल्कुल सही जवाब आपका, रू है SN2, इसमें 200% inversion क्योंकि बाक साइड अटाक है, और ये रहा आपके स्क्रीन पर इसमें, इन अंटी मार्को निको रूल, कौन सा हेलोसिट काम करेगा, एंटी मार्को निको में, HCL, HBR या HI, या सभी के सभी, एंटी मार्को निको रूल, तो एंटी मार्को निको रूल, सौरी, एंटी मार्को निको रूल में जो काम करेगा, वो HBR ही करेगा, न में सब कर सकते अगला यूनी मालीकुलार रियाक्शन एक मॉलीकुलार रियाक्शन होता है जैसे ने यह सभी के सभी या बिल्कुल सही जवाब पर हुआ है SN1 इसमें unimolecular, क्यों unimolecular? क्योंकि एक ही molecule के concentrate position पे पूरा rate of reaction dependent है, समझवा, अगला सवाल which of the following is a secondary alkyl halide निचे दिये हुए option में से secondary alkyl halide काउन सा है? कौन सा है भाई? ethyl chloride, isopropyl chloride, tertiary butyl chloride ये neopentyl chloride जनरली secondary मतलब iso होता है तो definitely आपका जवाब सही है और वो है isopropyl chloride यस बिल्कुल सही आप बहुँ टालेंटेड लोग हो इसलिए आप पड़ापट जवाब दे रहे हो अगला सवाल आपके आखों के सामने रहा यह है dehydration of alcohol dehydration of alcohol क्यों? जैने alcohol को अगर हम dehydration करेंगे अलकुल का तो हमें मिलेगा क्या? कुछ भी नहीं अलकुल सही जब अलकुल सही जब अलकीन बनेगा यह दो जगा हमने पड़ा है अलकुल भी मी और अलकीन मी और अगला सवाल आपकी स्क्रीन के उपर kitchen हेगा निया वाटर है यह दो खालकुलीजास यह बाताइए क्यास अलकुलीक हेवेच वेशे की आपकोर्थी ही तो अगला सवाल आपके आखोंके सामने शायद आपकर नजर भी आ रहा होगा और वो सवाल है इथेन मॉलिक्यूल का बॉर्ण इंगल का बॉर्ण इंगल क्या है आपको उसा इंगल से देख रहे हो और आपका इंगल बिल्कुल सही है और वो है 120 डिगरी अगला सवाल आपके नजरों के सामने आता हुआ अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर which of the following is SP3 hybridization SP3 hybridization वाला नीचे से कौनसा मॉलक्यूल है मिथेन वाटर अमोनिया बताएए बताएए यह सभी यास यास SP3 SP3 यह बिल्कुल सही जवाब है सबके सब SP3 hybridize है क्योंकि सभी का tetrahedral structure है अगला सवाल आपके TV स्क्रीन पर रहा वो सवाल है अलिभेटिक अनसाचुरेटेड हेटरो कार्बन कंटेनिंग कार्बन कार्बन ट्रीपल बाउड इस लोन आइज अलिभेटिक अनसाचुरेटेड हेटरो कार्बन कंटेनिंग कार्बन कार्बन क्रीपल बाउड कार्बन कार्बन मदे थीहेरी बाउड असने रहा कांत कंपोंड आहे असा इचरते अलक तेहना जो कि है एक्जाम्पल जिसमें तीन बॉंड होते हैं एक सिकमा और दो पाइ बॉंड जिसे हम ट्रिपल बॉंड तिहेरी बॉंड बोगते हैं अगला सवाल 21 नंबर का आखे आखों के सामने आता हुआ विच ऑप फॉलविंग शोग जिवामेट्रिकल आईसोमेरीज़न नीचे दिवें कंपाउंड में से सब्सक्राइब को एक्जिबीट करता है यू टू इन पिंटैनाओक एसीड फॉर्मीक एसीड या इथीन कों सा रहेगा जो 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 जामेट्रिकल आईसोमेरीज़न के तरफ यह हो गया आपका 2020 एक्स्टेशन और आप चलते हैं 22 गेस्टन की और जनरल फॉर्मुला आफ अलकीनीद अलकीन का जनरल फर्मुला का है मेरे भाई आपको पता है मुझे तो पता नहीं है इसलिए तो पूछ रहा हूँ मैं पताएए हाँ यस यस वो है Cn H2n जितने कार्बन होंगे न उससे दुगने वहाँ पर हैड्रोजन होंगे उसे हम बोलेंगे अलकीनीद समझ गए न तो आईए अगला सवाल समझने की कोशिश करते हैं और यह है अग तो यह क्यों सा कंपाउंड है बताइए मुझे बिलकुल सही जवाब लाक्टिक आसेड पैंटल इथी कौन सा है भाई तो वह है लाक्टिक आसेड बिलकुल सही जवाब मैं भाई आई यह फिर मेरे भाई चलते हैं अगले सवाल की तरफ और वह है में है किसमें मिलता है है कि टोन्स में इथर्स में या कार्बगजिलिक आसीड में में आइसे नहीं को है कौन सा फंक्शनेल करता है मेरे भाई हूं है आपका इथर इसमें में डिखता है सब्सक्राइब कि लाइक कि और शेर करने ना भूलें इस पार्ट का इस वीडियो का वह है आइसो पेंटेन और नियो पेंटेन जो है वह दूसरे के क्या है सब्सक्राइब कि अगर किसी सवाल के बारे में डाउट है तो कमेंट बाक्स में जुरूर बताइएगा मिलते हैं अगले वीडियो में और एक क्वेश्चन बैंक के लॉट के साथ तब तक के लिए टाटा बाइबाए थैंक यू PLEM दो बाइबा है